गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम परिमेय संख्याओं की अवधारणा से परिचय करेंगे। हम जानते हैं कि जीरो से लेके नौ तक सभी अंक होते हैं, जैसे जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। ये क्या है? अंक हैं। सबसे छोटा अंक जीरो और सबसे बड़ा अंक है नौ। इन अंकों का प्रयोग करके हम संख्याएं बनाते हैं। ये संख्याएं वे होती हैं जिन्हें हम गणितीय संक्रियाओं में प्रयोग करते हैं। संक्रियाएं जैसे गुणा, भाग, जोड़, घटाना, ये सब गणितीय संक्रियाएं इनमें जो प्रयोग में आती हैं उन्हें संख्याएं कहते हैं। हम लोग गिनती के प्रयोग में जो संख्याएं लाते हैं उन्हें गणन संख्या कहते हैं या फिर प्राकृतिक संख्या भी कह सकते हैं। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है एक और बड़ी अनंत होती है। इसका मतलब ये हुआ कि प्राकृतिक संख्याओं में जीरो नहीं होता, शून्य नहीं होता है। यदि हम शून्य को प्राकृतिक संख्या में शामिल कर दें तो ये हमारी पूर्ण संख्या हो जाती है। प्राकृतिक संख्या को हम धन पूर्णांक भी कहते हैं, यानी एक, दो, तीन, चार अनंत तक जितने हैं इन सबको हम धन पूर्णांक भी कहते हैं। अब इन धन पूर्णांक और जीरो में यदि हम ऋण पूर्णांक जोड़ दें, यानी कि माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, तो ये हमारी पूरी पूर्णांक संख्या हो जाती है। जीरो भी हमारी एक पूर्णांक संख्या है, लेकिन ना वो धन पूर्णांक में आता है ना वो ऋण पूर्णांक में आता है। कुछ विशेष स्थितियों को प्रदर्शित करने के लिए हमें भिन्नों का सहारा लेना पड़ता है। भिन्न जिसमें अंश और हर हो। यदि कोई संख्या पूरी है, यदि हमने एक रोटी ली, अब यदि इस रोटी को हम चार लोगों में बांटें तो हमें क्या करने पड़ेंगे, इसके चार भाग करने पड़ेंगे, यानी एक रोटी हमारी चार लोगों में बट गई, तो हम इसे कह सकते हैं एक बटा चार, यानी एक रोटी बटी कितने में, चार लोगों में, तो एक बटा चार, ये क्या है, भिन्न है। पर कभी-कभी हमें भिन्नों में भी ऋणात्मक मान लेने की आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि समुद्र तल से किसी स्थान की ऊंचाई 600 मीटर को हम तीन बटा पाँच किलोमीटर दर्शाते हैं। क्यों दर्शाते हैं? तो देखिए, हम लोग जानते हैं एक किलोमीटर में हज़ार मीटर होते हैं, यानी हज़ार मीटर बराबर एक किलोमीटर, तो एक मीटर बराबर कितना हुआ, एक बटा एक हज़ार किलोमीटर के बराबर हुआ। इसी प्रकार 600 मीटर बराबर होगा छः सौ बटे एक हज़ार किलोमीटर को। जब हम इसे हल करेंगे तो हमारा 600 मीटर निकल के आएगा तीन बटा पाँच किलोमीटर के बराबर। अब यदि ये तो ऊंचाई है, यदि हमें गहराई की बात करनी पड़े तो हम क्या कहेंगे, समुद्र तल से तीन बटा पाँच किलोमीटर गहराई को यदि हमें व्यक्त करना है तो भाई जब ऊंचाई को हम प्लस में ले रहे हैं तो हम गहराई को हम किसमें लेंगे, माइनस में लेंगे, तो माइनस तीन बटा पाँच किलोमीटर। लेकिन अब हम ये जानते हैं कि पूर्णांक तो है नहीं, पूरी पूरी संख्या है नहीं, यदि तीन होता तो हमारा पूर्णांक होता, लेकिन तीन बटा पाँच है इसलिए यह पूर्णांक संख्या नहीं है। लेकिन ये भिन्न भी नहीं है। भिन्न क्यों नहीं है? क्योंकि भिन्न प्लस में होती है, माइनस में भिन्न नहीं होती, तो इसलिए ये ना भिन्न है ना पूर्णांक है। ऐसी संख्याओं को सम्मिलित करने के लिए संख्या पद्धति का विस्तार करना पड़ा और इसे परिमेय संख्या का नाम दिया गया। अब इसी को हम आगे एक सारणी के द्वारा समझते हैं। देखिए, इसमें एक तरफ लिखी हैं संख्याएं और दूसरी तरफ आपको ये बताना है कि ये पूर्णांक हैं या नहीं हैं। तो देखिए, पहली है माइनस तीन। अब देखिए, माइनस तीन संख्या पूर्णांक है और कैसी पूर्णांक है, ऋण पूर्णांक है, क्योंकि इसके आगे माइनस लगा हुआ है। अब अगली संख्या है प्लस का छः। प्लस छः जो है वो क्या है, वो पूर्णांक संख्या है और कैसी पूर्णांक है, धन पूर्णांक है, क्योंकि इसके आगे प्लस लगा हुआ है। जीरो, जीरो भी पूर्णांक संख्या है, लेकिन ना तो ऋण ना ही धन। इसके आगे है बारह बटे पाँच। बारह बटे पाँच पूर्णांक नहीं है, क्यों? क्योंकि इसमें बटा आ गया, यानी बारह चीज़ें कितने में बटी हैं, पाँच में, तो इसलिए ये क्या हो गया, भिन्न संख्या है। इसके बाद आया ग्यारह बटे सात, ये भी पूर्णांक नहीं है, ये भी भिन्न संख्या है। इसके बाद आया एक बटे माइनस का तीन। अब देखिए, चूंकि ये माइनस का तीन है, यह है भिन्न संख्या नहीं है और पूर्णांक भी नहीं है। ऐसे ही फिर आया माइनस तेरह बटे छः। अब इसमें भी देखिए, क्योंकि माइनस तेरह बटे छः है तो माइनस तेरह कितने में बट गया, छः में बट गया है, इसलिए ये पूर्णांक संख्या नहीं है। लेकिन चूंकि तेरह जो है माइनस का है इसलिए ये भिन्न संख्या भी नहीं है, तो ना तो ये भिन्न है और ना ही ये पूर्णांक है। अब यह समस्या आई कि इन समस-, इन संख्याओं को हम कहाँ पे रखें। इस समस्या को दूर करने के लिए परिमेय संख्या की अवधारणा आई। अब हम समझते हैं कि परिमेय संख्या क्या होती है।
एक परिमेय संख्या एक ऐसी संख्या होती है जिसे हम p बटा q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां p और q पूर्णांक होंगे और q zero के बराबर नहीं होगा। जैसे कि हमने p लिया माइनस दो और q लिया पाँच, तो देखिए माइनस दो बटा पाँच ये हमारी एक परिमेय संख्या होगी। इसी प्रकार यदि हम लें सात, p ले लें सात और q ले लें ग्यारह, तो सात बटे ग्यारह ये भी एक परिमेय संख्या होगी। तो इस तरीके से हमें ये ज्ञात होता है कि जितनी भी भिन्न संख्याएं हैं वे सभी परिमेय संख्याएं हैं, और ऐसी संख्या जो जिनमें भिन्न रूप हैं लेकिन कोई संख्या माइनस की है, चाहे अंश चाहे हर, यदि माइनस का है तो वो भी परिमेय संख्या होगी। अब हम ये ज्ञात करने की कोशिश करते हैं कि क्या पूर्णांक भी परिमेय संख्या होती है कि नहीं होती है। अब देखिए, किसी भी पूर्णांक को एक परिमेय संख्या माना जा सकता है। अब एक चीज़ हम और देखते हैं, जितने भी पूर्णांक हैं जीरो, एक, दो, पचास, साठ, माइनस पचास, माइनस पंद्रह, ये जितने भी पूर्णांक संख्याएं हैं ये सब को हम बटे एक कर सकते हैं। यानी कि माइनस पाँच, पाँच है तो हम इसे लिख सकते हैं माइनस पाँच बटे एक, पंद्रह है तो पंद्रह बटे एक। तो हम किसी भी चीज़ के नीचे यदि हम बटे में एक लगाएं तो उसका मान परिवर्तित नहीं होता है। तो इसलिए हम पूर्णांकों को भी भिन्न रूप में लिख सकते हैं, पी अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं। इसलिए प्रत्येक पूर्णांक भी परिमेय संख्या है और भिन्न भी परिमेय संख्या है। इसे हम इस चित्र के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले प्राकृतिक संख्याएं, वे संख्याएं जिन्हें हम गणना के काम में लाते हैं, जैसे एक, दो, तीन, ये संख्याएं जो हैं वो प्राकृतिक संख्याएं होंगी। यदि इन संख्याओं में हम जीरो को यानी शून्य को और जोड़ दें तो यह पूर्ण संख्या हो जाती है। और यदि इसमें हम ऋण पूर्णांक जोड़ दें, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, ये संख्याएं जोड़ दें तो ये इन सबको हम पूर्णांक कहेंगे।
अब यदि हम पूर्णांक में भिन्न संख्याएँ और ऐसी भिन्न जिनका अंश या हर ऋणात्मक होता है उसे और जोड़ दें तो ये हमारी परिमेय संख्याएँ कहलाती हैं।
अभ्यास कार्य। पहला, पाँच परिमेय संख्याएँ लिखनी है जिनके अंश ऋणात्मक हों और हर धनात्मक हों। दूसरा, अंश धनात्मक हो और हर ऋणात्मक हो। और तीसरे में अंश और हर दोनों ही ऋणात्मक हों। और दूसरे सवाल में कुछ पूर्णांक संख्याएँ लिखी हैं, उन्हें हमें परिमेय संख्या के रूप में बदलना है जिनका हर एक हो। इन दोनों सवालों को आप हल करेंगे। धन्यवाद।